दोस्तों आज के वीडियो में हम सोल लांड की आगे की नौवल की कहानी को डिटेल में एक्स्प्लेन करने वाले हैं, इस वज़े से आप वीडियो को अंत तक जरूर देखियेगा, वैसे दोस्तों मैंने इसकी पिछले सभी पार्ट को डिलीट कर दिया है, क्योंकि मेरी चैनल पर बहुत बड़ी प्रब्लम आई है, इस वज़े से मैं वीडियो में सिर्फ ज्यादा से ज्यादा स्क्रीन शॉट के साथ कुछ वीडियो को यूज करने वाला हूँ, अगर मैं ज्यादा से ज्यादा वीडियो क्लिप को यूज करता हों, तो हो सकता है मेरी चैनल दिलीट भी हो जाए इसलिए आप मुझे हमेशा की तरह स्पोर्ट कीजिएगा हमारा एपिसोड स्टॉट होते हैं हम सबसे पहले देखते हैं टांग्शन को जहां पर टांग्शन डीप सी दमॉनक वाले किंग को देखता है जो अब पूरी तरह से ह्यूमन बॉडी में आ चुका था त तरहसल हुआ यह है कि हुमन बॉडी लेने पर जो उसे एनजी का लॉस होना था उसने तो उस एनजी को अपनी आमा के रूप में कनविट कर दिया है मतलब यह कहा जा सकता है टांग्शन का प्लान फेल हो गया है डीप सी दमॉनक वाले किंग के इस कदम ने सभी को हैरान कर लेकिन टैंशन शांत् वोकर देख रहा होता है यहां पर टैंशन को बस इतना ही फाइदा होता है भली ही डीप सी दमॉनक वाले किंग के पावर क्वीन रंक्सु से कम क्यूं ना हो लेकिन वो अभी के लिए गौड नहीं है जिससे टैंशन के चेहरे पर कोई भी डर नहीं ह इधर Deep Sea Demonic वाले किंग टैंशन को सिर्फ मारना ही चाह रहा होता है, क्योंकि टैंशन के 8 Spider Lance ने Deep Sea Demonic वाले किंग को ऐसा दर्द दिया होता है, जिसमें भयानक दर्द होने के साथ साथ उसको काफी ज्यादा एनरजी का नुकसान हुआ था, तभी इसी समय Deep Sea Demonic वाले किंग अप को कवर कर लेते हैं, और इसी के साथ टैंशन को टारगेट करते हुए अटैक करता है, एक ही पल में 10,000 से अधिक Purple Balls Light किसी कॉमिट की तरह टैंशन पर बरस जाते हैं, जो की रफ्तार में बिचली के बोल्ट की तरह होते हैं, वो जिससे भी टकराएंगे खुद के साथ उसे भी वर्स्ट कर देंगे, वैसे टैंशन ने Sea God को Unfixed Storm को यूज करते हुए देखा था, जिससे वो अपनी गलतियों को समझ लेता है, और आखिरकार अपनी ट्राइडेंट की Fast Technique Unfixed Storm को लांच कर देता है, भले ही अब ट्राइडेंट एक Divine Weapon ना हो, लेकिन फिर भी वो इसे य पाया, क्योंकि ये Divine Skill Trident के साथ साथ सी God से आया होता है, इसी के साथ Tension The Great Sumeru Hammer Ring Detonation का यूज करने लगता है, हम देखते हैं कि Dark Red Light का एक काफी बड़ा सकल फ्लेश होटता है, ये Blue Silver Emperor से नहीं बलकि Clear Sky Hammer से आया था, इसी के साथ Death God Domini को भी Activate कर देता है, और इसी Domain के कारण Golden Light Blood Red Color का हो जाता है, लेकिन Tension रुका नहीं Trident को लगातार घुमाते हुए और भी ज्यादा पानी के सकल बना रहा होता है, और Deep Sea Demonic वाले King के अटेक को इसी के साथ ब्लॉक कर देता है, हम देखते हैं कि वो बोल्विस फोर्ट ना कर सके, बलकि Unfixed Storm के अटेक ही गायब हो जा उसी के साथ ही अपने मन में सोचने लगता है, मैंने कभी सोचा नहीं था कि Tension अब Sea God के Divine Ability को भी यूज कर सकता है, हम देखते हैं कि उसकी एक भी थंडर बाल में विस फोर्ट नहीं हुआ होता है, जिसके साथ ही हम देखते हैं कि रोंग रोंग भी लगातार Tension को इधर Tension भी किसी थंडर बोज की तरह दमोनक वाले किंग की ओर अटेक करता है, इधर ये देखकर दमोनक वाले किंग भी अपनी किसी टेक्नीक का इस्तिमाल करने लगता है, जिसकी वजह से उसकी चेस्ट से परपल लाइट निकलने लगती है, और साथ ही वो किसी जेम की त जासता है, तो रिजल्ट घहा तक साबित हो सकता है, हाला कि जैसे ही Tension ने उस लाइट को अपनी तरफ आते हुए देखता है, तो तुरंत ही Tension अपनी Hammer के सेकंड रिंग में विसफोट करता है, जिसके साथ ही हम देखते हैं, उसके अंदर से गोल्डन लाइट निकलने लग इस अटेक की पावर को भी Demonic वाले King ने हलके में नहीं लिया, उसका Armor और अधिक Flash होने लगती है, जिसकी साथ ही अपने हाथों से उस अटेक को ब्लॉक करने की कोशिश करता है, लेकिन वो ऐसा नहीं पाता और गिर जाता है, इस से 100 मीटर लंबी काफी बड़ी लहरे बन ज जाती है, वही टैंशन भी एक अटेक के बाद कहां रुखने वाला था, उसी के साथ अपनी Left Leg Soul Bone Demonic Axe का यूज करते हुए अटेक करता है, जो विसफोर्ट के साथ अटेक करती है, इसी के साथ टैंशन के सेकंड स्विंग भी शुरू हो जाती है, इधर Demonic वाले King ये देख क अगर दर से पीला पर जाता है, उसे विश्वासता की टैंशन तो उसका कुछ नहीं कर पाएगा, लिकिन अब उसकी हालत खराब हो जाती है, तभी Demonic वाले King ने कुछ अजीब किया, अपने दोनों हाथों से कान के पास कुछ साइन बनाता है, टैंशन को टार्गेट करते जोम खोलता है, उसी से आवाज के साथ एक एनजी की उवाइड लाइन दिखाई देती है, इधर ये देखते ही सियो बाई जोड़ से चलाते हुए टैंशन को केफूल रहने के लिए के लिए कहती है, और कहती है कि ये स्की काउर एनजी है, और ये उसकी रियल एनजी है, इ मौनक वाले किंग के आवाज धीरे-धीरे करके रोने ड्रेगन की तरह हो जाती है। हम देखते हैं कि वो वाइट लाइट आसमान में कंडेंस होने लगती है और सीधे टैंग्शन के हैमर से टकराती है। होना क्या था वह वाइट लाइट हैमर से टकराने की वजह से विसफोट होता है और साथ ही बिखर जाता है जिसकी साथ ही दमॉनिक वाले किंग की आँखों से खून निकलता हुआ दिखाई देता है वही दूसरी तरफ टैंशन की हालत भी ठीक नहीं होती है टैंशन भी जादा घायल हो चुका होता है जिसके साथ ही दमॉनिक वाले किंग गुस्से से टैंशन की ओर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है साथ ही वह अपनी परपल लाइट को अलग करते हुए दो काफी बड़े हैमर के आकार के दो एनजी से बनी वेपन को बनाता है यह अटैक लोज रेंज में भयानक अटैक हो सकता है इधर टैंशन भी तुरंथी सौसेज को खाते हुए ट्राइडेंट से डिमॉनिक वाले किंग के हैमर का अटैक को रोकने के लिए आगे बढ़ता है जिसके साथ ही हम देखते हैं कि टैंशन अपनी ट्राइडेंट से डिमॉनिक वा वाले किंग भी नहीं रुकता है वो भी काफी ज्यादा तेज होता है वैसे डिमॉनिक वाले किंग ने अपनी हैमर का यूज दग्रेट सुमेरू हैमर की तरह ही यूज कर रहा था जिससे टैंशन सिर्फ उसके अटैक को डोज कर पा रहा होता है और इतना कहते ही आज का हमा प्रहे वीडियो में